दोस्तों, आजकल sd card कौन यूज़ नहीं करता, जिसे देखो अपने स्मार्टफोन कैमराज में sd card को यूज़ करता है। लेकिन ऐसे में क्या आपको पता है कि sd card होता क्या है और जो sd card आपने खरीदा है वो किस class का है या फिर किस कैटेगरी का है और सस्ता है तो क्यों है और अगर महंगा है तो क्यों है। तो आज आप ये वीडियो देखते रहिए, आपके सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा और आगे से आप जब भी कोई memory card खरीदे या फिर देखे तो उसमें आपको देख के पता चल जाएगा कि ये किस कैटेगरी का है और ये सस्ता है या फिर महंगा है। नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज सारू आपका स्वागत करता हूँ Technology Gyan चैनल में। दोस्तों, जब भी आप दुकान में sd card यानी मेमोरी कार्ड खरीदने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर आपको दो तीन तरह की मेमोरी कार्ड दिखाई जाती है, जिसमें आपको कहा जाता है कि आपको दो जीबी का मेमोरी कार्ड या फिर चार जीबी का मेमोरी कार्ड आपको दो सौ रुपये में मिलेगा। वहीं एक दूसरा memory है जो दूसरे class का है और वो memory आपको चार सौ रुपये में मिलेगा, जबकि दोनों का साइज सेम है। तो ऐसा क्यों होता है? तो इसके लिए आपको सबसे पहले इस sd card के बारे में जानना होगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं sd card के बारे में। sd card का full form होता है secure digital card, जिसका यूज हम डेटा को स्टोर करने के लिए करते हैं। अब ये डेटा कौन से हो सकते हैं? फोटोज हो सकते हैं, वीडियोस हो सकते हैं या फिर किसी भी तरह के फाइल हो सकता है जो आप अपने मेमोरी कार्ड में स्टोर करते हैं यानी रखते हैं। दोस्तों, sd card यानी मेमोरी कार्ड के बारे में आजकल कौन नहीं जानता, हर किसी को पता है कि इसका यूज़ हम डेटा को स्टोर करने के लिए यूज़ करते हैं। लेकिन ऐसे में जो मेमोरी कार्ड आपके पास है या फिर या फिर जो sd card आपके पास है वो किस कैटेगरी का है यानी वो किस टाइप का है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए अब हम बात करते हैं sd card के टाइप्स के बारे में। बेसिकली sd card के तीन टाइप्स होते हैं। सबसे पहला का होता है नॉर्मल sd card, दूसरा होता है SDHC card और तीसरा होता है SDXC card. तो अब इनके बीच में क्या डिफरेंस है इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहला होता है normal SD card. Normal SD card को हम कहते हैं SDSC card, जिसका full form होता है secure digital standard capacity card. यानी इस कैटेगरी में आपको जितनी भी memory मिलेंगी उसका साइज होगा 128 एमबी से लेके चार जीबी तक। और ये जो भी memory होती है वो सारी चीप यानी सस्ती होती है, यानी ये मेमोरी कार्ड आपको 200 से या 300 रुपए में मिल जाएगा आसानी से। दूसरा मेमोरी कार्ड का टाइप आता है जिसे हम बोलते हैं SDHC, जिसका है secure digital हाई capacity, यानी यानी इस कैटेगरी में जो भी memory आती है उसका साइज होता है चार जीबी से लेके बत्तीस जीबी के बीच में। यानी इसके बीच में आपको जो भी मेमोरी कार्ड मिलेगा उसका साइज आपको मिलेगा चार जीबी से लेके बत्तीस जीबी तक। और इसका प्राइस जो नॉर्मल sd card है उससे थोड़ा सा ज़्यादा होगा या फिर डबल भी हो सकता है। तीसरा जो मेमोरी कार्ड का टाइप होता है वो होता है SDXC यानी secure digital एक्सटेंडेड कार्ड। यानी इस कैटेगरी में आपको जो भी memory मिलेगा उसका साइज आपको चौंसठ जीबी से लेके दो टीबी तक होगा। तो अब आप समझ गए होंगे आपके पास जो अभी फिलहाल मेमोरी कार्ड होगा, अब आप अंदाजा लगा लीजिए कि आपके पास कौन सी कैटेगरी का sd card पड़ा हुआ है। दोस्तों, अब आपने जान लिया है कि sd card होता क्या है और sd card के कौन से टाइप होते हैं। इसके बाद आपको जानना है sd card के class के बारे में, यानी जो भी मेमोरी कार्ड आप खरीदते हैं वो sd card के class पे डिपेंड करता है, वो महंगा है या फिर सस्ता। अगर वो मेमोरी कार्ड class 2 का है तो वो सस्ता होगा, अगर वो मेमोरी कार्ड class 10 का है तो वह महंगा होगा। यानी इसका मतलब है अगर आप कोई मार्केट से चार जीबी का मेमोरी कार्ड खरीद रहे हैं और वो class 2 का है तो वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा 300 या 400 में मिल जाएगा।
और वहीं पे आप अगर चार जीबी का memory card class 10 का खरीद रहे हैं तो वो आपको कम से कम हज़ार से पंद्रह सौ के बीच में पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको class के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, यानी class का सिंपल मतलब होता है memory card के speed से, यानी जो मेमोरी कार्ड आपके पास है उसकी speed कितनी है, यानी जो भी आप डेटा ट्रांसफ़र कर रहे हैं यानी भेज रहे हैं अपने मेमोरी कार्ड से, या फिर कोई भी डेटा आप अपने मेमोरी कार्ड में ले रहे हैं उसकी speed कितनी है, वो डिपेंड करता है class पे। यदि आपका मेमोरी कार्ड class 2 का है तो उसकी speed मैक्सिमम होगी टू एम बी पी एस। यदि आपके मेमोरी कार्ड का class 4 है या फिर 6 है या फिर 10 है तो उसकी मैक्सिमम speed होगी 4, 6 या फिर 10। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हम 10 class का मेमोरी कार्ड क्यों लें, तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा जो आप स्मार्टफोन यूज़ करते हैं उसमें तो आप class 2, 4 या फिर 6 का या फिर 10 का चला सकते हैं, लेकिन अगर आप कोई डी एस एल आर लेते हैं या फिर जहाँ से आप एच डी रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं या फिर कोई आप या फिर आप अपने स्मार्टफोन से फुल एच डी रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास class 10 का sd card होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो भी डी एस एल आर कैमरा होते हैं उसमें हमेशा class 10 का मेमोरी कार्ड यूज़ किया जाता है। अगर आप class 2 का मेमोरी कार्ड यूज़ करेंगे तो वहाँ पर वो अच्छे से काम नहीं करेगा, वो आपको एच डी फोटोज़ नहीं देगा या फिर एच डी रिकॉर्डिंग नहीं देगा। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा class 10 के बाद दो और class होती है मेमोरी कार्ड की, जिसका नाम है यू एच एस वन और U H S three. U H S यानी अल्ट्रा हाई speed 1 और अल्ट्रा हाई speed 3। इसका यूज़ बेसिकली हम फोर के रिकॉर्डिंग करने के लिए यूज़ करते हैं, यानी जितने भी फोर के कैमरा है उन सब में ज़्यादातर यू एच एस वन या फिर यू एच एस थ्री class का यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि sd card क्या होता है, sd card के टाइप कितने होते हैं और sd card के class कौन-कौन से होते हैं। अब ऐसे में आप अगर अगली बार sd card खरीदने जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सा, कौन सा मेमोरी कार्ड कौन सी class का है, कौन सी कैटेगरी का है और ये महंगा है तो क्यों है। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन पे क्लिक ज़रूर करें और यदि आपको लगता है कि ये वीडियो किसी और के लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे शेयर जरूर करिए। और यदि आप न्यू हैं और आप ये वीडियो देख रहे हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो वीडियो के जस्ट नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।